Hey guys, welcome back to my YouTube videos. It's me Amit and I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। गाइज आज हम बात करने वाले हैं Bajaj CT 110 के बारे में, जो कि एक अपडेटेड वर्जन है CT 100 का बजाज की तरफ से। गाइज इस वीडियो के अंदर हम जो बात करने वाले हैं वो उसके आफ्टर सेल service से रिलेटेड रहेगा, जिसके अंदर की मैं पॉइंट्स कवर करूंगा उसके फ्री सर्विसेज से रिलेटेड, इंजन से रिलेटेड, Paid Service से रिलेटेड, after market parts की Availability से रिलेटेड, और लास्ट में जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से इसका maintenance cost कितना आ जाता है। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले ये चीज़ बताना चाहूँगा कि गाड़ी के रिव्यूज़ के थ्रू हमको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं। जो चीज़ की इन्फॉर्मेशन हमको नहीं मिलती है वो होती है उसकी आफ्टर सेल service के बारे में, कितना maintenance cost आता है, गाड़ी को मेंटेन करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें लगती है, रेगुलरली running spares क्या होते हैं। तो किसी भी गाड़ी को जज करने से पहले आफ्टर सेल service को जानना बहुत ज़रूरी होगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं इसके सबसे पहले पॉइंट के ऊपर। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है इसका इंजन रिलेटेड। इस इंजन के अंदर आपको जो Oil कैपेसिटी मिलती है वो मिल जाती है 1 लीटर की, जिसके अंदर टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड का सिंथेटिक Oil यूज़ करता है Bajaj, Bajaj T T S I के नाम से, जिसकी कॉस्टिंग आ जाती है आपको थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ की। इसी के साथ आ जाते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि है Oil Filter. तो गो-, दोस्तों ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि जब भी Oil चेंज करते हैं तो हमको Oil Filter भी चेंज करना पड़ता है। तो इसकी जो Oil Filter की कॉस्टिंग आ जाती है वो आ जाती है फोर्टी फाइव रुपीज़ की। इसी के साथ आ जाते हैं इसके थर्ड पॉइंट के ऊपर, जो कि है इसका चेन maintenance. गाइज ये एक क्लोज चेन सिस्टम रहती है, तो इसको गाड़ी को चेन का maintenance करने के लिए आपको हर 3000 टू 4000 किलोमीटर्स पे इसकी ऑयलिंग करनी पड़ती है, और जब करवा लेते हैं तो अगली बार जब हम करवाते हैं तो उसको क्लीनिंग करनी रहती है। अगर आप ये बजाज के ऑथराइज service सेंटर से करवाते हैं तो इसकी जो कॉस्टिंग आ जाती है आपको आ जाती है वन हंड्रेड एंड सेवेंटी फोर रुपीज़ की। इसी के साथ आ जाता हूँ मैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, कितनी फ्री सर्विसेज मिलती है। तो गाइज इसके अंदर जो आपको फ्री सर्विसेज मिल जाती हैं वो थ्री फ्री सर्विसेज मिलती है। जो पहली फ्री सर्विस आ जाती है आपको वो आ जाती है 500 किलोमीटर्स टू 750 किलोमीटर्स और for 30 to 45 days. Second जो फ्री सर्विस आ जाती है आपको 4500 kilometres to 5000 kilometres and 240 days. और जो इसकी थर्ड फ्री सर्विस आ जाती है वो आ जाती है 9500 kilometres to 10,000 kilometres at 360 days. जो आपको पहली सर्विस का कॉस्ट आता है उसके अंदर आपको Air Filter नहीं चेंज करवाना पड़ता, आपको सिर्फ Oil और Oil Filter ही चेंज कराना पड़ता है, जिसकी कॉस्टिंग आ जाती है आपको थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ Oil की and forty five rupees oil filter की, जिसकी कॉस्ट टोटल मिलके बन जाती है four hundred and thirty five rupees. Second service की जो कॉस्ट आती है उसके अंदर भी Oil और Oil Filter चेंज होता है, जिसकी कॉस्टिंग आ जाती है फोर हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ की, सॉरी फोर हंड्रेड and thirty five rupees की। इसी के साथ इसके जो थर्ड सर्विस कॉस्ट आता है इसके अंदर Oil, Oil Filter और Air Filter, ये तीनों चीज़ें चेंज होती हैं, जिसकी कॉस्टिंग आपको टोटल मिला के मिल जाती है फाइव हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ की।
इसी के साथ आ जाते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि है इसकी Paid Service. तो गाइज इसकी जो Paid Service रहती है वो आपको हर 120 डेज़ या फिर 5000 किलोमीटर्स पे करवानी रहती है, जिसकी जो लेबर कॉस्ट आता है वो आ जाता है आपको 290 रुपीज़ का। तो हर बार जब भी आप Paid Service कराएंगे तो लेबर कॉस्ट आपका 290 रुपीज़ रहेगा। इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि है इसका रेगुलरली रनिंग स्पेयर्स, यानी कौन-कौन से पार्ट्स रेगुलरली रन होते हैं इस गाड़ी के अंदर। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो आ जाता है हमारा Air Filter. Air Filter की जो कॉस्ट आती है वो आ जाती है आपको 68 रुपीज़ की। Oil Filter की जो कॉस्ट आती है वो आती है 45 रुपीज़ की। Oil की जो कॉस्ट आती है वो आती है आपको 390 रुपीज़ की, जिसके अंदर बजाज डी टी एस आई का Oil डलता है, टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड का सिंथेटिक Oil डलता है। इसी के साथ आ जाते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, चेन मेंटेनेंस। तो Chain Sprocket अगर आप चेंज करवाते हैं तो इसकी जो कॉस्ट आता है एक्चुअल एम आर पी वो आता है थर्टीन डबल नाइन, जो कि अगर आप आफ्टर मार्केट खरीदेंगे तो 15% के डिस्काउंट के बाद आपको 1190 का पड़ जाता है। अगर आप ये चेंज करवाते हैं लेबर सहित इसका जो कॉस्ट आता है वो आता है 1500 रुपीज़ टोटल। इसी के साथ आ जाते हैं इसके अगले पॉइंट पे, जो कि है इसका Spark plug. गाइस इसका जो Spark plug का कॉस्ट आ जाता है वो आता है 174 रुपीज़ का। इसका जो Brake Pads, अ, होते हैं, मतलब ब्रेक शूज़ होते हैं, क्योंकि ड्रम सिस्टम के रह-, साथ रहता है, तो ड्रम ब्रेक्स में इसमें ब्रेक शूज़ चेंज होते हैं। इसका जो कॉस्टिंग आ जाता है 142 रुपीज़ फ्रंट का, 142 रुपीज़ रेयर का। तो टोटल आपको दोनों में 142 रुपीज़ के सेम साइज़ के ब्रेक शूज़ लग जाते हैं। इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर कि after market parts की Availability या फिर आफ्टर मार्केट टेक्नीशियंस की Availability होती है कि नहीं होती है। तो गाइस हम सभी जानते हैं कि बजाज की CT 100 एक काफ़ी पुरानी बाइक है, जिसको हर एक टेक्नीशियन काफ़ी अच्छी तरीके से service करना जानता है और इसकी after market parts की Availability बहुत ईजीली हो जाती है। पर गाइस अब ऑलवेज रिकमेंडेड है कि आप बजाज के ऑथराइज service सेंटर से इसको, अ, service करवा लें। वो इसलिए क्योंकि अब ये आ जाती है एफ आई यूनिट के साथ गाड़ी, जिसके अंदर अब ई सी यू यूज़ होता है। तो जो ट्रेन टेक्नीशियन होते हैं उनको है ना एग्जैक्टली पता होता है कि उसका ई सी यू कैसे सेट करना रहता है, जो कि आफ्टर मार्केट टेक्नीशियंस नहीं कर पाते हैं। तो इस वजह से अगर आप कोशिश करें तो आपका आफ्टर मार्केट अगर आप service करवा रहे हैं तो आप है ना एक बार ई सी यू ज़रूर हमेशा ऑथराइज service सेंटर से चेंज चेक करवा लें। तो गाइस इसी के साथ आ जाते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कितना maintenance cost है, कितना लेती है। तो गाइस इसका जो maintenance cost आ जाता है वो है 13.28 पैसा पर किलोमीटर का, जो कि काफ़ी अमेजिंग है। गाइस सबसे ज़्यादा बजट के अंदर इन गाड़ियों का maintenance cost रहता है और कम्यूटर सेगमेंट के अंदर ये टॉप ऑफ द लाइन है, जो इसका maintenance cost आपको कभी भी अफेक्ट नहीं करता है इतना ज़्यादा। तो गाइज़ ये गाड़ियाँ ऐसी हैं कि आप है ना इनको रेगुलरली कम्यूटिंग के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, हाईवेज़ के ऊपर यूज़ कर सकते हैं और आपको maintenance cost सिर्फ 13.28 पैसा का ही मिलेगा, जो कि काफ़ी ब्रिलियंट है।
गाइज इस वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा या इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन केस लगा हो तो आप प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइएगा ताकि आप नोटिफाइड रहें अगले वीडियोस के लिए। तो गाइज़ इसी के साथ अलविदा करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के ऊपर। Till then drive safe and be happy. Thank you so much.